Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो divine masculine and third party के ऊपर बनाऊंगी। आखिर डिवाइन मैस्कुलाइन थर्ड पार्टी के साथ होते हैं तब क्या होता है और कैसा रिलेशनशिप रहता है थर्ड पार्टी के साथ, ठीक है। और ये डीएफ से भी रेजोनेट करेगा। अगर कभी डीएफ रही है थर्ड पार्टी में, मे बी आप एज आ आपकी लाइफ में कोई बॉयफ्रेंड आया हो, अगर आप अनमैरिड हैं तो वहाँ पे भी ये साइन आपसे रेजोनेट करेंगे। या आप डीएफ हैं बट आपकी मैरिड, किसी मैरिज आपकी कार्मिक पार्टनर से हो गई है तो वहाँ पे भी आपसे ये साइन मिलेंगे। क्या होता है, डीएफ भी जाती है कार्मिक रिलेशनशिप में बट डाइवोर्स हो जाता है आपका वहाँ पे, या आपकी लाइफ में कोई बॉयफ्रेंड आता है या बॉयफ्रेंड जैसे सर्कल आपकी लाइफ में बार बार रिपीट होती है ये साइकिल, तो कहीं ना कहीं कर्मा से आप बाहर आ जाती हैं, ठीक है। आपका डाइवोर्स भी हो जाता है तो वही चीज़ें फिर आपके डीएम के साथ भी उधर रिपीट होती हैं। बट हर किसी के साथ नहीं होता है, सबका सिनेरियो अलग होता है। कुछ केस में ऐसा होता है कि डीएफ भी अनमैरिड है, डीएम भी अनमैरिड है, ठीक है। कुछ केस में ऐसा होता है कि डीएफ डाइवोर्स ही है और आपके पार्टनर भी डाइवोर्स ही हैं। कुछ केस में ऐसा होता है कि डीएफ अनमैरिड है, डीएम मैरिड हैं, कार्मिक के साथ हो सकते हैं या सोलमेट के साथ हो सकते हैं। कुछ केस में ऐसा होता है कि दोनों ही डीएफ भी और आपके पार्टनर भी कार्मिक मैरिज में कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं, ठीक है। बट आपको एक टाइम ज़रूर आता है, अगर आप रियल ट्विन फ्लेम है तो आपका अवेकनिंग का टाइम आता है। Then आपको पता चलता है कि आप एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं, ये सामने वाला पर्सन आपका ट्विन फ्लेम है और आपकी जिससे मैरिज हुई थी या आप अभी भी हो किसी कार्मिक रिलेशनशिप में तो वो आपका कार्मिक पार्टनर है, ठीक है। तो जो डीएम होते हैं थर्ड पार्टी में जाते हैं, उनके साथ कैसा आपको लगता है कि सेपरेशन में वो बहुत इंजॉय करते हैं, बहुत ज़्यादा हैप्पी रहते हैं, या आपको भूल चुके हैं, या आपने उनकी डीपी देख ली है, आपको ट्रिगर मिल गया है, तो ये एक ये डिवाइन टेस्ट होता है आपका बीच बीच में, ठीक है। आपको देखा जा देखा जाता है आपने कितनी प्रिपरेशन की है खुद को, आ, सामने वाले आपने कितना खुद को स्ट्रांग बनाया है कि सामने वाला आप पर अगर किसी तरीके से ट्रिगर देने को बैठा है, स्पेशली आपका डीएम, तो आप ट्रिगर हो रहे हो या नहीं हो रहे हो। बाहर की दुनिया नहीं, अंदर की दुनिया अपनी देखनी है। आप डिस्टर्ब हो रहे हो या नहीं, आप मेंटली डिस्टर्ब हो रहे हो, फिजिकली डिस्टर्ब हो रहे हो, इमोशनली डिस्टर्ब हो रहे हो, then अभी आपका हीलिंग प्रोसेस कहीं ना कहीं कंप्लीट नहीं हुआ है, आपको हील करना है। अब आप ये सोचते हैं कि तो डीपी लगाई ही क्यों? देखिए, आप डीएम को नहीं जानते हैं, डीएम आपको नहीं जानते हैं, सेपरेशन चल रहा है, बट डिवाइन का जो वर्क है वो आप दोनों पर ही चल रहा है। आपने हीलिंग की है, डिवाइन को पता चल रहा है कि आपने हीलिंग ये ये सारी की है। अब आपका टेस्ट है, अब आपके टेस्ट के टाइम डीएम को भेज दिया, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो गए, बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गए। Then क्या हुआ, वो फिर से रन कर गए, आप लो में चले गए। क्या था, आपके अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन की एनर्जी अभी भी कहीं ना कहीं स्टक थी, या कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नीड अभी भी थी आपके अंदर, ठीक है। मतलब एनर्जी का हाई होना बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होना वो भी ठीक नहीं है, और किसी से आ, बहुत ही ज़्यादा नीड होना ये भी ठीक नहीं है। मतलब बैलेंस होना चाहिए। पर्सन आपकी लाइफ में आ रहा है, आपके साथ खुश है तो आप खुश हैं तो भी, तो ये बैलेंस है। पर्सन आपकी लाइफ से जा रहा है, आपको इग्नोर कर रहा है, तब भी आप खुश हो, अपने आप पे ही वर्क कर रहे हो, तब आप समझिए कि आप बैलेंस के स्टेट में। ऐसा नहीं है कि डीएम आए तो आप बहुत ज़्यादा खुश हो गए, डीएम चले गए आप वहीं पर फिर से स्टक हो गए, आखिर ये चला क्यों गया, आखिर इसने मुझे इग्नोर क्यों किया, आखिर इसने मुझे ब्लॉक क्यों किया। तो ये सारे होते हैं कि आपके अंदर अभी सोल में कोई ना कोई वुंड्स, कोई ना कोई स्टक एनर्जी, कोई ना कोई निगेटिव एनर्जी है जो स्टक है आपके अंदर, ठीक है। तो थर्ड पार्टी में ये भी एक कनेक्शन होता है जो कार्मिक का इंटेंस कनेक्शन होता है। अचानक से आप सामने वाले से अट्रैक्ट हो जाओगे। कुछ डीएम तो ऐसे होते हैं कि उनकी बहुत जल्दी ही मतलब कार्मिक आया, उनकी मैरिज हो गई, चटमंगनी पट गया, पता भी नहीं चला ये कार्मिक कब आया और उनको पसंद आया, उन्होंने मैरिज कर ली। कुछ केस में ऐसा होता है कि बात बस कार्मिक के साथ इंगेजमेंट तक पहुंचती है और टूट जाती है, आगे बात नहीं बनती। तो ये कर्मा होता है आ, हर किसी पर्सन का, हर किसी डीएम का कि आप क्या कर्मा लेकर आए हो इस अर्थ पे कार्मिक के साथ, ठीक है। तो बहुत सी डीएफ ऐसी होंगी जो अनमैरिड ही होंगी, ठीक है। आपकी लाइफ में बीएफ बॉयफ्रेंड हो सकते हैं जो आए हों, कर्मा एक बहुत बड़ा कर्मा रहा हो आपके साथ, उनका आपका उनसे रिलेशनशिप दस साल का हो सकता है, पाँच साल का हो सकता है। देन वो अपना कर्मा रिलीज़ करके चले गए, आपकी अवेकनिंग आई, आपको पता चला कि ये पार्टनर आपका ट्विन फ्लेम है, ठीक है। वो अनमैरिड भी हो सकते हैं आपके डीएम, मैरिड भी हो सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से जब डीएम जाते हैं, इंटेंस कनेक्शन होता है, ये रिलेशनशिप बहुत ही एकदम से रोमांटिक लगता है। आप लोग ने सुना होगा कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन बहुत ज़्यादा रोमांटिक होता है, बिल्कुल होता है, बट जो कार्मिक रिलेशनशिप भी होता है वो भी बहुत रोमांटिक लगता है शुरुआत में। वो कब तक रहता है, वो आपका मे बी एक साल, दो साल, तीन साल तक ही रहता है। उसके बाद जो निगेटिविटी सरफेस होती है, जो दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होते हैं, या जो ऑब्स्टिकल आना स्टार्ट होते हैं दोनों के बीच में, या जो एक कहते हैं ना जो आपने एक तरीके से फेस किया होता है कार्मिक के साथ, वही चीज़ें डीएम के साथ उधर होना स्टार्ट हो जाती हैं। एकदम से कार्मिक का रूप बदल जाना, चाहे वो वाइफ हो डीएम की या गर्लफ्रेंड हो, एकदम से ब्लेम करना, एकदम से जज करना और कंट्रोल करने लगना, या बहुत ज़्यादा डाउट करना, शक करना कि जैसा मैं कहूँ वैसा करो, या मनी को लेकर बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करना, या एक लालच वाली एनर्जी आना, ये थर्ड पार्टी का काम वहाँ से स्टार्ट होने लगता है। और डीएम भी इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। ये बात हमेशा याद रखिए, जो थर्ड पार्टी होती है उसके साथ जो रिलेशनशिप होता है बहुत ज़्यादा अनहेल्दी होता है, बिल्कुल भी वहाँ सेटिस्फैक्शन नहीं होता है, इनर पीस नहीं होता है, मेंटल पीस नहीं होता है, हैप्पीनेस नहीं होती है, जॉयफुल वाली एनर्जी बिल्कुल नहीं होती है। एक आप फेस देख सकते हैं, एक फिजिकल बॉडी देख सकते हैं डीएम की बहुत ज़्यादा खुश हैं, बट यकीन कीजिए अंदर से जितना वो टूटे हुए होते हैं, बिखरे हुए होते हैं, वो अपनी फीलिंग भी नहीं बता पाते हैं कि आखिर वो कैसा फील कर रहे हैं। सामने वाले को हमेशा एक स्माइल के साथ ये दिखाते हैं कि बहुत स्ट्रांग है, बहुत अच्छा सब कुछ चल रहा है, ठीक है। बट ऐसा होता बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर डीएफ जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती हैं अपनी जर्नी में, इनर वर्क करने के बाद डीएम बार बार ट्रिगर करते हैं या बीच बीच में वो ऐसी डीपी लगा देते हैं कि वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हैं और बहुत सी डीएफ की शिकायत भी रहती है। तो वो शिकायत आपको इसीलिए रहती है कहीं आपकी सोल में अभी भी कोई ना कोई इशू बाकी है, चाहे वो जेलसी का हो, चाहे वो एंगर का हो, चाहे वो कोडिपेंडेंसी का हो, चाहे वो एक्सपेक्टेशन का हो, जिसकी वजह से आप ट्रिगर हो जाते हो अपनी जर्नी में, ठीक है। तो डीएम का काम है आपकी ग्रोथ कराना, आपको हील कराना, बट वो आकर आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। सोल लेवल पर वो आपको पूरा पूरा सपोर्ट करते हैं, इसीलिए आप ट्रिगर होते हो। बट फिजिकल वर्ल्ड में या physical as a physical body वो आपसे सेपरेट रहते हैं। वो ये चाहते हैं कि आप प्लीज़ अपने आप को हील कर लो, मैं खुद आ जाऊंगा, मुझे कहीं और जाना ही नहीं है। और ये डीएफ के कॉन्फिडेंस के ऊपर, डीएफ का ट्रस्ट कितना है, डिवाइन पर कितना फेथ है, कितना आपको अपने रिलेशनशिप में बिलीव है कि ये पर्सन मेरा ही है और ये एक दिन आएगा ही, ठीक है। ये आप जो इल्यूज़न में जीते रहते हो कि नहीं ट्विन फ्लेम जर्नी है या ये पर्सन मेरा डीएम है भी या नहीं है, ये इल्यूज़न आपको बार बार एक गलत पाथ पे ले जाता है। बट डीएफ इतना स्ट्रांग होती है, इतना ज़्यादा इंट्यूटिव होती है कि नहीं यही मेरा डीएम है और ये जो सेपरेशन है ये एक इल्यूज़न है, हम दोनों फाइव डी में भी हैं और एक हैं, फोर डी में भी एक हैं और थ्री डी में भी एक दिन एक होंगे। बट जो अभी आ, हमारा सेपरेशन चल रहा है ये कहीं ना कहीं कर्मा है जो हम पूरा करने के बाद एक हो जाएंगे, ठीक है। तो ये एक आपका बिलीफ सिस्टम है, एक ये आपका ट्रस्ट है ईश्वर पे कि ईश्वर ने आज हमें मिलाया है और हमें सेपरेट किया है तो कहीं ना कहीं अच्छे के लिए क्या है और एक दिन हम एक एक ज़रूर होंगे, ठीक है। तो ये पॉजिटिविटी आपको अपने अंदर लानी है, ये कॉन्फिडेंस, ये ट्रस्ट आपको अपने अंदर लाना है कि डिवाइन मेरे साथ है, ठीक है। तो वो थर्ड पार्टी में इस जाते हैं तो उनको कभी भी मेंटल लेवल पर सपोर्ट नहीं मिलता है थर्ड पार्टी का, फिजिकल लेवल पर सपोर्ट नहीं मिलता मिलता है, इमोशनल लेवल पर सपोर्ट नहीं मिलता है। फिजिकल लेवल पर एक दो साल तक या बीच बीच में जब उनको लैक फील होता है, कार्मिक एनर्जी भी पॉजिटिविटी को सक करने आती है, ठीक है। बट सामने वाले में ही अब पॉजिटिविटी रह नहीं गई है तो कार्मिक क्या पॉजिटिविटी लेगा सामने वाले से, राइट। तो जब तक पॉजिटिव, मतलब जो ट्विन फ्लेम होते हैं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी से भरे हुए होते हैं, बट एक टाइम ऐसा आता है dark night of the soul जहां आप निगेटिविटी से डील करने लगते हैं, तो सामने वाला भी पर्सन बहुत ज़्यादा निगेटिव होता है और निगेटिव पर्सन हमेशा निगेटिविटी को ही अट्रैक्ट करता है, ठीक है। बट एक पॉजिटिव पर्सन है और एक निगेटिव पर्सन है, ठीक है। तो निगेटिव हमेशा चाहता है कि मुझे पॉजिटिविटी मिले, मुझे हीलिंग मिले, ठीक है। वो हीलिंग आपने ले ली, फिर हीलिंग लेने के बाद सामने वाला पर्सन बिल्कुल ड्रेन होता जा रहा है, मतलब डीएम बिल्कुल ड्रेन होते जा रहे हैं। अब उनके अंदर वो पॉजिटिविटी नहीं रह गए हैं, बहुत स्टक है अपनी लाइफ में, बहुत उन्हें लॉसेस हो रहे हैं, हेल्थ प्रॉब्लम आ रही है, फाइनेंशियली प्रॉब्लम आ रही है, फैमिली में सबसे रिलेशनशिप ख़राब हो रहे हैं, इवन जिससे मैरिज हुई है उससे भी रिलेशनशिप ख़राब हो रहे हैं। तो ऐसे पर्सन के साथ कोई भी रहना पसंद नहीं करता है। ये डीएफ आपके साथ भी हो, होता है, ठीक है। उसी टाइम एक पाथ आता है, एक टर्न आता है आपकी लाइफ में कि आप स्पिरिचुअल पाथ की ओर मुड़ जाते हो, आपका अवेकनिंग स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि आप फिजिकल वर्ल्ड से डिटैच होना पसंद करने लगते हो। आपको ये जो मोह माया में अभी तक आप फंसे थे, मटेरियल वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा फंसे थे, चीज़ों के पीछे भाग रहे थे डीएम जो अभी तक, ठीक है, फिर उनको भी ये चीज़ें समझ में आने लगती हैं कि आखिर मैं इतना लोगों को दे तो रहा हूँ, मुझे क्या मिल रहा है, मैं इतना परेशान हूँ, मेरी परेशानी को कोई नहीं समझ रहा, इवन जिससे मैरिज हुई है वो भी मुझे नहीं समझ रहा है, मैं उसके लिए इतना ज़्यादा कर रहा हूँ बट उधर से मुझे वो पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिल रहा है। बहुत सारे क्वेश्चन उनके अंदर चलना स्टार्ट हो जाते हैं, आखिर मेरे साथ क्यों हो रहा है, भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो कहीं ना वो कनेक्ट है उनकी सोल, और वहीं से उनको आंसर मिलना स्टार्ट होने लगते हैं, ठीक है। इधर डीएफ अपना हीलिंग कर रही होती है, अपना कर्मा क्लीन कर रही होती है, तो उसका इफेक्ट आपके पर्सन पे पावरफुल पड़ता है। इसीलिए कहा जाता है डीएफ आप अपनी हीलिंग करें, अपना इनर वर्क करें, वहाँ पर बिल्कुल भी स्टक ना रहें कि डीएम क्या कर रहे हैं सेपरेशन में, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, आखिर उनका कॉल क्यों नहीं आ रहा है, उनका मैसेज क्यों नहीं आ रहा है। इन सब चीज़ों पर आपको स्टक नहीं रहना है, क्योंकि आप ही हैं जो आपने खुद को निकाल लिया है थर्ड पार्टी में, आपको नहीं पता था क्या आखिर आपके साथ क्या हो रहा है, अनअवेकन थी जब आप, बट अवेकनिंग के बाद तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं कि अनअवेकन के बाद जो कुछ हुआ वो क्यों हुआ था आपके साथ, अवेकनिंग के बाद जो कुछ हो रहा है वो क्यों हो रहा है, बट आपका पर्सन अभी भी अनअवेकन्ड है, ठीक है। अब उनकी लाइफ में थर्ड पार्टी आई तो आप यहाँ खुद को रख कर देखें कि मैं जब थर्ड पार्टी में थी तो कितना बुरी तरीके से फंसी हुई थी मैं, बहुत ज़्यादा आपको हेल्थ इशू आ रहे थे, बहुत ज़्यादा आपकी ग्रोथ नहीं हो रही थी, फाइनेंशियली लॉसेस आपको हो रहे थे, फैमिली इशू बहुत ज़्यादा आ रहे थे, रिलेशनशिप इशू बहुत ज़्यादा आ रहे थे, मतलब आप भी एक निगेटिविटी से कहीं ना कहीं डील कर रहे थे, ठीक है। आप अवेकनिंग में आए, आपने हीलिंग करना स्टार्ट कर दी, तो यही चीज़ें आपके पर्सन के साथ भी होती है। तो यहाँ पर आप उनको ब्लेम ना करके, जज ना करके, उनको कर्ज ना करके आप खुद पे ही वर्क करें, ठीक है। तो ये डीएफ के हाथ में है कि अब आपको करना क्या है, अपने पर्सन को थर्ड पार्टी में ही फंसे रखना है या उनको बाहर निकालना है, ठीक है। आप उनको बाहर निकालना चाहते हैं तो आप प्लीज़ अपने आप पे वर्क करें, कर्मा क्लिनजिंग करें और डिवाइन को अपनी जर्नी सरेंडर करें। पर थर्ड पार्टी के साथ यकीन मानिए डीएम कभी हैप्पी नहीं रह सकते। जो एक इमोशनल हेल्दी अटैचमेंट जो होता है वो डीएफ के साथ ही होता है, मेंटल लेवल या फिजिकल लेवल जो भी है आपका, ठीक है, वो डीएम डीएफ के साथ ही फील कर सकते हैं। बट आपका सेपरेशन तब तक हील नहीं होगा जब तक आप बैलेंस नहीं करेंगे अपना।
अपने आप को बैलेंस नहीं करेंगे, अपनी हीलिंग नहीं करेंगे, तब तक आपके पर्सन आपकी लाइफ में लौट के नहीं आएंगे। वो ट्रिगर जरूर करते रहेंगे आपके इशू पर, आपके ब्लॉकेज पर, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हील नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसलिए आपका पूरा पूरा इस जर्नी में आपके हाथ में कमान है कि मुझे ये जर्नी कंप्लीट करनी है, ठीक है। आप डिवाइन के इधर जितना भागेंगे, डीएम आपकी तरफ उतना भागेंगे। आप डीएम की तरफ जितना भागेंगे, डीएम थर्ड पार्टी के उधर उतना भागेंगे, ठीक है। समझ रहे हैं ना मेरी बात? तो आपको उनकी तरफ नहीं भागना है, डिवाइन के प्रोसेस को कंप्लीट करना है और अपनी लाइफ को एंजॉय करना है, ठीक है। आप देखोगे जो हील हो चुकी हैं डीएफ, बहुत अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही हैं, उनके लाइफ में अबंडेंस आ रही है, ग्रोथ हो रही है, बहुत ज़्यादा खुश है। क्यों खुश हैं? क्योंकि उन्होंने अपना फेथ दिखाया है ईश्वर पे। और डीएफ होती ही बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है, बहुत ज़्यादा। मैं सेशन में भी ये देखती हूँ, बहुत सी डीएफ इतना ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में रहती है, मतलब उनकी एनर्जी ही मुझे पता तो थोड़े बहुत जो डाउट होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं, बट आपकी एनर्जी ही बता देती है कि आप कितना बैलेंस है, आपने कितना इनर वर्क किया है, कितनी हीलिंग की है, ठीक है। तो जिनका ये आंसर रहता है कि थर्ड पार्टी के साथ आखिर डीएम कैसा फील करते हैं, तो डीएम कभी भी थर्ड पार्टी के साथ अच्छा फील नहीं करते हैं। आप उनको एंजॉय करते देख रहे हैं, आप उनको पार्टी में जाते हुए देख रहे हैं, वो ट्रैवलिंग कर रहे हैं, वो यहाँ जा रहे हैं, वो वहाँ जा रहे हैं, फिजिकल बॉडी आपको दिख रही है, बट सोल लेवल पर वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, ठीक है। तो आप इन सब चीज़ों से बाहर निकलिए, खुद पर वर्क कीजिए। दूसरा क्या होता है कि थर्ड पार्टी किसी की लाइफ में डीएम हो चाहे डीएफ हो, थर्ड पार्टी कोई पर्सन नहीं होता है, ना गर्लफ्रेंड होती है, ना बॉयफ्रेंड होता है, ना वाइफ होती है, ठीक है, ना हस्बैंड होते हैं। यहाँ थर्ड पार्टी डीएम की लाइफ में करियर हो सकता है उनका थर्ड पार्टी, ठीक है, उनकी फैमिली हो सकती है थर्ड पार्टी, उनके थर्ड पार्टी उनकी फैमिली में कोई और पर्सन जैसे मदर हो गई थर्ड पार्टी, फादर हो गए। और क्योंकि ये भी क्वेश्चन आते हैं कि मैम थर्ड पार्टी ज़रूरी नहीं है उनकी वाइफ हो, उनकी फैमिली भी हो सकती है। यस बिल्कुल, उनकी फैमिली भी हो सकती है, ठीक है, उनका कोई फ्रेंड हो सकता है, उनकी हेल्थ हो सकती है, उनका मनी हो सकता है, ठीक है। और कुछ डीएफ का ये भी क्वेश्चन आता है कि मैम मेरी लाइफ में तो कभी कोई थर्ड पार्टी थी ही नहीं, ना ही D B M O sorry B F था, ना ही गर्लफ्रेंड थी और ना ही मेरा कोई शादी हुई है। तो आप अपने पीछे जाइएगा, कहीं ना कहीं आपकी फैमिली तो आपकी थर्ड पार्टी नहीं है, आपकी अवेकनिंग हुई, फैमिली में कोई आपका कार्मिक पर्सन तो नहीं है, कहीं आपकी मदर या आपके फादर या आपके ब्रदर या रिलेटिव्स में, ये भी एक कर्मा है, राइट। और मान लीजिए आपका सबसे बहुत अच्छा रिलेशनशिप है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, तब भी डीएम थर्ड पार्टी में, तो आपने कहीं ना कहीं पास्ट लाइफ में या पिछले जन्म में जो आपका रहा है, तो वहाँ कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी रही होगी, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको इस जन्म में देखने को मिल रहा है। तो आप ये सारे क्वेश्चन अपने माइंड से बिल्कुल निकाल दें। आपके सामने जो है अभी आपको दिख रहा है कि डीएम की लाइफ में थर्ड पार्टी है, तो इसके लिए सिर्फ और सिर्फ आप कर्मा क्लेंजिंग करें, ठीक है। सॉरी बोलें, सॉल लेवल पर वर्क करें, ठीक है। जो भी थर्ड पार्टी है उसके लिए कभी गलत ना सोचें, क्योंकि वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है डीएम की अवेकनिंग कराने में, ठीक है। वो ट्रिगर दे दे के ताकि वो भी ट्रिगर हों, वो भी अवेकन हो। आप इधर डीएम को कैसे हेल्प कर रही हैं? हीलिंग करके, ठीक है। अपनी ही सोल को, अपने ही सोल के पार्ट को हील कर रही हैं, मतलब अपने ही डीएम को हील कर रही हैं, खुद को भी हील कर रही हैं। और इसमें जो इनर वर्क आप करती हैं डीएम की लाइफ का, आप जब सोचना बंद कर दें कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, ये वो स्टेट होती है कि आपकी हीलिंग कंप्लीट हो चुकी है, जहाँ आप खुद पर ही फोकस करना स्टार्ट कर देती हैं। मतलब फोकस है ही आप पर, आपको याद ही नहीं आ रही है डीएम की, और याद आ भी रही है तो थोड़ा बहुत आपको याद आया माइंड्स में, अब इतना डीएम नहीं चल रहा है जो जर्नी के शुरू में डीएम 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 चलता रहता था दिन रात, डीएम कहाँ है, क्या कर रहा है, बहुत ज़्यादा रोना धोना आपका, ठीक है, और क्रेविंग होना उनकी बहुत ज़्यादा, ये सब चीज़ें जिस दिन ख़त्म हो जाना आपके अंदर से समझ जाना कि आप रियूनियन अचीव करने वाले हो। अब आप उस स्टेट पे पहुंच चुके हो कि ना ही आपको आपकी फैमिली ट्रिगर कर पा रही है, ना ही आपका डीएम ट्रिगर कर पा रहा है, बल्कि और लोग आपसे ट्रिगर हो रहे हैं, आपकी पॉजिटिविटी से, आपकी हैप्पीनेस से, आपका जो थॉट प्रोसेस है इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो गया है कि सामने वाले सामने वाला पर्सन अब आपसे ट्रिगर हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और जो कार्मिक होते हैं, जैसे आपके पेरेंट भी हैं कार्मिक, अब उनका उनसे आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो गया। स्पेशली डीएफ का होता है कि मेरे मम्मी पापा के साथ रिलेशनशिप नहीं अच्छा है, मेरे मम्मी के साथ नहीं अच्छा है, मेरे पापा के साथ अच्छा नहीं है, उनके साथ आपको कहीं ना कहीं रिलेशनशिप अच्छा हो जाए, देन समझ जाओ आपके और आपके पेरेंट्स के बीच जो कार्मिक एनर्जी थी वो रिलीज़ हो चुकी है, ठीक है। अब आपकी लाइफ में आपका हस्बैंड भी नहीं है थर्ड पार्टी, बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड भी नहीं है थर्ड पार्टी, आपके पेरेंट है, आपका यहाँ ये कर्मा रिलीज़ हो गया है, बैलेंस हो गया है। तो अब आप समझ आए कि आपका पर्सन का भी जो भी कर्मा होगा वो भी बैलेंस हो जाएगा, क्योंकि आपने यहाँ पे मेहनत की है, अपना कर्मा बैलेंस किया है, कर्मा के ऊपर वर्क किया है, ठीक है, आपने पॉजिटिविटी दी है सामने वाले को, ठीक है। तो ऐसे आप समझ जाइए कि आपके अगर रिलेशनशिप सबसे अच्छे होने लगे हैं तो उधर भी वर्क हो रहा है। अगर आप नो कांटेक्ट में हैं, सेपरेशन में हैं, बहुत टाइम से बात नहीं हुई है डीएम से, छः महीने एक साल, उसके बाद क्या हो रहा है, अगर आपके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, आप हील हो रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट आपके पर्सन भी हील हो रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे कर्मा जो डीएम के साथ होता है, थर्ड पार्टी के साथ, तो यहाँ बिल्कुल आप इस बात को लेकर परेशान ना हो कि बहुत इंजॉय करते हैं, नहीं, डीएम बहुत टूटे हुए होते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा वीक होते हैं थर्ड पार्टी के साथ। बट वो एक दिखाते, जैसे एक नारियल होता है, ऊपर से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, अंदर से बहुत ज़्यादा नरम। तो बाहर से तो वो आपको दिखाएंगे नहीं मैं थर्ड पार्टी के साथ बहुत खुश हूँ, बट अंदर जो प्यार होगा वो सिर्फ और सिर्फ डीएफ के लिए होता है। बट वो चीज़ें सभी तभी बैलेंस होंगी जब आपका कर्मा बैलेंस हो जाएगा, आपकी हीलिंग कंप्लीट हो जाएगी, आपका इनर वर्क कंप्लीट हो जाएगा, तभी उनकी लाइफ से भी थर्ड पार्टी टाइम पर जो उनका डिवाइन टाइमिंग है उस डिवाइन टाइमिंग पर थर्ड पार्टी भी रिलीज़ हो जाएगी, ठीक है। और जब थर्ड पार्टी आती है डीएम की लाइफ में तो कहीं ना कहीं जो ईगो होता है वो कहीं ना कहीं डेथ होती है, ईगो डेथ होती है, एक ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरते हैं, डेथ रीबर्थ के प्रोसेस से गुजरते हैं, जैसे डीएफ आप गुजरती हैं। बट डीएफ यहाँ ज़्यादा पेन में रहती है क्योंकि इधर डीएफ के हाथ में दोनों तरफ का वर्क होता है, ठीक है, दोनों को हील करती है, खुद को भी हील करती है फिजिकल वर्ल्ड में और अपने डीएम को भी हील करती है। सोल लेवल पर आप एक ही होते हैं, ठीक है। बट पेन डीएफ को उस टाइम बहुत ज़्यादा होता है जब वो खुद की हीलिंग कर रही होती है, शुरुआत होती है जब। बट जब आप मिड जर्नी में आ जाते हो आपको चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर दिखने लगती हैं, बहुत ज़्यादा जो इस जर्नी को लेकर आपके माइंड में बहुत ज़्यादा डाउट होते हैं या क्लैरिटी नहीं होती है, वो जर्नी के आगे बढ़ते बढ़ते आपको सब पता चलने लगता है, ठीक है। बट स्टक नहीं रहना है, आप अभी स्टक हो जर्नी में, आप इनर वर्क ही नहीं कर रहे हो तो चीज़ें शॉर्ट आउट नहीं होती हैं। वो आपको एक जो अवेयरनेस की एनर्जी में रहना चाहिए वो आप नहीं रह पाते। क्यों नहीं रह पाते हो? आप स्टक हो अपने डीएम पे ही, ठीक है, हमें डीएम ही चाहिए। तो ये सब चीज़ें आपको छोड़नी पड़ेंगी, इनर वर्क करना पड़ेगा, हीलिंग करनी पड़ेगी, डिवाइन को सरेंडर करना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपकी जर्नी ये कंप्लीट होगी, तभी थर्ड पार्टी आपकी लाइफ से जाएगी। तो ये था आज का video divine masculine third party के बीच में कैसा प्रोसेस रहता है, ठीक है। तो वहाँ पे भी चीज़ें वैसे ही चलती है डीएफ जैसा आपके साथ चलता है, बट सबका सिनेरियो अलग-अलग होता है जैसा कि मैं बता चुकी हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।